अतीक अहमद के समर्थन में लगे पटना में नारेबाजी। वहीं आपको बता दें, इसको लेकर अब Kotwali थाने की पुलिस हरकत में आ गई है और रईस आजम को गिरफ्तार करने पहुंची है। आपको बता दें कि थोड़ी देर पहले ही जब खबरें सुर्खियों में आई और उसके बाद जो है कहीं ना कहीं पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया और पुलिस पहुंच गई गिरफ्तार करने रईस आजम को, जो जामा मस्जिद के बाहर जो है उनकी दुकान है बैग का। लेकिन ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, दुकान छोड़ फरार हो गए। थोड़ी देर पहले ये इन्होंने अतीक अहमद के समर्थन में नारे लगाए थे, अमर रहे अमर रहे, और नरेंद्र मोदी और योगी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई थी जामा मस्जिद के बाहर, क्योंकि जुम्मे का नमाज आज अंतिम दिन है, रमज़ान का महीना चल रहा है। ऐसे में कहीं ना कहीं जो है एक समुदाय के लोगों ने अतीक अहमद के समर्थन में नारे लगाए थे। हमारे सहयोगी क्राइम रिपोर्टर अजय हैं, उनसे हम बात करेंगे तमाम बिंदुओं पर जांच कैसे पुलिस कर रही है, क्या जानकारियां मिल रही है, क्या लगता है खबर चलने के बाद पुलिस हरकत में आई, पहले कहाँ थी पुलिस?
जी संजय, आपने सही बताया। रमज़ान का महीना चल रहा था और आज रमज़ान के महीने की अंत, अंतिम अति दी जा रही थी, नमाज़ पढ़ी जा रही थी। नमाज़ पढ़ने के बाद जो वहाँ पर के कुछ लोग थे, नमाज़ पढ़ने के बाद बाहर आते हैं और अतीक अहमद जिंदाबाद के नारे लगते हैं, जिसके बाद Patna Police प्रशासन के कान खड़े हो जाते हैं और जिन्होंने अतीक अहमद जिंदाबाद के नारे लगाए थे और उनके खिलाफ कुछ विधि व्यवस्था के खराब करने के वजह से उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पुलिस आई और उनके जो दुकान है वहाँ पर जामा मस्जिद के बाहर, वहाँ पर से वो फरार चल रहे थे। और फरार चल रहे थे। Patna Police अभी सारे जगह छापेमारी कर रही है और उनसे पूछताछ की जाएगी।
क्या लगता है कल ही जो है ईद का नमाज अदा होना है पटना के गांधी मैदान, बिहार पूरे देश में नमाज अदा किए जाएंगे ईद के, लेकिन उससे पहले इतनी बड़ी खबर आना एक बड़ा सवाल है। कहीं ना कहीं जो अपराधी हैं उनके समर्थन में नारे लगाना कहाँ से उचित है? क्या पुलिस पहले से तैयार नहीं थी? पुलिस पे एक बड़ा सवाल है। जिस तरीके से ये घटना घटी है यूपी में और उसके बाद से ही पूरे देश में कहीं ना कहीं एक समुदाय में गुस्सा है और इसको लेकर नाराजगी है, और आज वो नाराजगी सड़कों पर आकर नजर दिख भी गया।
जी संजय, लेकिन पुलिस, Patna Police पूरी तरह के से तैयार है। आपको बता दें कि पूरे पटना में चार हज़ार से ऊपर पुलिस अधिकारी को तैनात किया गया है, जिसमें डंडा अधिकारी सारे मस्जिद और जो भी सेंसिटिव इलाके हैं वहाँ पर तैनात किया गया है। पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है, लेकिन यह लोग नमाज पढ़ के आते हैं, एक बैग ऐसा माहौल खड़ा कर देते हैं।
अभी हाल के दिनों में ही रम, कह सकते हैं रामनवमी का त्यौहार था, खत्म हुआ है, क्या पुलिस उससे सबक नहीं ली?
जी, सबक लेने की तो बात है कि पुलिस को एहतियात बरतना चाहिए ये सब लेकर के। और
सासाराम और नालंदा में जिस तरीके से घटनाएं घटी, एक बड़ा सवाल उठा था। पुलिस ने कहा था कि रामनवमी में हम पूरी तैयारी कर ली है, क्या रमजान के महीने में कल ईद का नमाज होना है, ऐसे में कितनी तैयारी है पुलिस के लिए?
पुलिस की तो पूरी तरह से तैयारियां हैं। आज एडीजी गंगवार ने भी बताया है कि पूरे बिहार में इसको लेकर के पूरी तरह से पुलिस मुस्तैद है, सारे जगहों पे पुलिस को लगाया गया है और सैफ को भी, इस बटालियन को भी यहाँ पर बिहार में उतारा गया है सारे जगह पे। और इस तरह की जो बातें हुई हैं वह एक तरह से बताया जा, आपको बता दें कि कोई उनका संबंध नहीं है अतीक अहमद से, वह खासा परेशान है बीजेपी से।
तो देखिए, कहीं ना कहीं आजम जो व्यक्ति है जिसने नारे लगाए थे जामा मस्जिद के बाहर और उसके बाद जो है इलाके में कहीं ना कहीं हड़कंप मच गया है और पुलिस जो है पूरी तरीके से वहां मुस्तैद है। कई पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। कल ही रमज़ान का अंतिम दिन था आज और अंतिम दिन जो है जुम्मे का नमाज पढ़ा गया और जामा मस्जिद के बाहर इस तरह के नारे लगना एक बड़ा सवाल है। कहीं ना कहीं बिहार पूरी तरीके से सेंसिटिव बनता जा रहा है, एक बड़ा सवाल हो चुका है। और कहीं ना कहीं राम रामनवमी में जिस तरीके से सासाराम और नालंदा में घटनाएं घटी, कहीं ना कहीं पुलिस उससे सबक नहीं ली, एक बड़ा सवाल है पुलिस के लिए। और जिस तरीके से फिर आज इस तरह के अतीक अहमद के समर्थन में नारे लगे, अतीक अहमद अमर रहे अमर रहे, योगी मोदी से के खिलाफ नारेबाजी हुई, तो एक बड़ा सवाल है पुलिस पर। कहीं ना कहीं पुलिस को इससे सबक लेनी चाहिए और आज पुलिस कहीं ना कहीं उसको लिए छापेमारी कर रही है और जल्द ही रईस आजम को गिरफ्तार करेगी। उसको लेकर कहीं ना कहीं पटना में जो है जगह जगह पर छापेमारी चल रही है। अपने सहयोगी अजय के साथ बने रहे The HD News के लिए और देखते रहें The HD News.